नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Acharya jagendra Mishra दैनिक राशिफल। उससे पहले बात करते हैं दैनिक पंचांग के बारे में। 9 जून 2020 मंगलवार का दिन है और आषाढ़ कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि है। नक्षत्र है उत्तराषाढ़ा। अभिजीत मुहूर्त दोपहर ग्यारह बज के सैंतीस मिनट से लेके बारह बज के सत्ताईस मिनट तक रहेगा। दोस्तों, इस अभिजीत मुहूर्त में आपके द्वारा किया गया कोई भी कार्य अत्यंत शुभ फलदायी होगा। आपके लिए मुहूर्त और नक्षत्र दोनों ही ये बहुत महान माने गए हैं। भगवान ने भी इनकी प्रशंसा की है इन नक्षत्रों की, इसलिए अभिजीत मुहूर्त बहुत शुभ और पवित्र नक्षत्र होता है। इसी नक्षत्र में किसी भी कार्य की शुरुआत करें, ये आपको हमने बिल्कुल कट सत्य कहा है। इससे बड़ा कोई शुभ नक्षत्र आपको और शुभ मुहूर्त नहीं मिलेगा, क्योंकि भगवान जब भी जन्म लेते हैं तो अभिजीत मुहूर्त में लेते हैं। इसका अंदाज़ा आप लगा सकते हैं कि अभिजीत मुहूर्त कितना शुभ फलदायी होता है। किसी भी कार्य की शुरुआत करें, फिर देखें कैसे चमत्कार होता है। बात करें अगर अशुभ समय की तो छः बजकर दो मिनट से लेकर सात बजकर ग्यारह मिनट तक का अशुभ समय रहेगा। इस अशुभ समय में किसी भी शुभ और नए कार्य की शुरुआत ना करें। अब बात करते हैं आज के गुड लक की। दोस्तों, अभी तक हमने आपके साथ बातें साझा की आपके हेयर स्टाइल की। अगर आप दाहिनी तरफ मांग करते हैं, अगर आप बाईं तरफ मांग करते हैं, या बीच से मांग निकालते हैं, या फिर आप मांग ही नहीं निकालते हैं, डायरेक्ट ऊपर कर लेते हैं बालों को पीछे की ओर, इसका क्या मतलब होता है, आपके जीवन में इसका क्या प्रभाव पड़ता है। लेकिन आज हम आपके साथ बातें साझा करेंगे, आपको बताएंगे कि आपके बाल घुंघराले हैं, अगर आपके बाल करली हैं तो इसका क्या प्रभाव होता है आपके जीवन में। जिन लोगों के बाल घुंघराले होते हैं, या तो वो शुक्र प्रधान होते हैं, जो शुक्र ग्रह है, चूँकि प्रधानता शुक्र ग्रह की होती है, बालों की खूबसूरती की जो बन ठन कर निकलते हैं, ऐसे लोग शुक्र प्रधान होते हैं, या फिर चंद्रमा प्रधान होते हैं। ऐसे व्यक्ति के जीवन में सब कुछ बहुत अच्छा होता है, लेकिन इनको इमोशनली थोड़ा प्रॉब्लम ज़्यादा होता है। भावनात्मक समस्याएं परेशान करती हैं इनके जीवन में, और ये परेशान करती हुई जो समस्या है इनको कुछ ज़्यादा ही परेशान कर जाती है और ये थोड़ा दुखी हो जाते हैं। लोगों को पारिवारिक जीवन में इनको समस्याओं का सामना ज़्यादा करना पड़ता है, आए दिन करना ही पड़ता है। और ऐसे लोगों को अपने स्वभाव का, अपने आचरण का विशेष ध्यान देना चाहिए, क्योंकि इनकी जो फैमिली है, इनकी जो एक वैवाहिक जीवन है, इसमें भी प्रॉब्लम आ जाती है, यानी विवाद बना रहता है। बहुत सारे लोगों में तो देखा गया कि तलाक जैसी स्थिति बन गई है, संतान ही नहीं हो रहे हैं, मतलब धन नहीं आ रहा, धन की भी समस्याएं होती हैं, यानी इनके पारिवारिक जीवन में समस्याएँ आती रहती है। इनको यहाँ पर अगर बात की जाए तो इनके उम्र के 24 में और यहाँ पर 32 में और इनको 35 वर्ष में, 36 वर्ष में और इनको 46, 48 और 56 वर्ष में इनको इनके जीवन में सफलता मिलती है।
अगर ज़्यादा इमोशनली है आप तो घुंघराले बाल को मत रखिए, इनको थोड़ा सा सीधा करवा लीजिए। आजकल चूँकि हो जाते हैं तो आप इनको सीधा करिए। यकीन मानिए आपके जीवन में ज़बरदस्त चमत्कार आएगा। आप करवा के तो देखिए, लाभ ही लाभ होगा। अब बात करते हैं दैनिक राशिफल की, तो ये प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। आज हम बात करेंगे कन्या राशि वालों के लिए। कन्या राशि वालों, आज आपके लिए बहुत ही खूबसूरत दिन है। आज आपके लिए यूं कहें तो पैसे के मामले में, धन के मामले में चार चांद लगने वाला है। दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की करते नजर आ रहे हैं कन्या राशि वालों। लॉटरी, सट्टा, शेयर मार्केट में आपको ज़बरदस्त लाभ देखने को मिलेगा। आज के दिन आप पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं। जैसा कि मैं कहते आया हूँ कि देखिए, एक चीज़ हमेशा ध्यान रखिए, शेयर मार्केट, लॉटरी, सट्टा वाले आप शुभ मुहूर्त में करिए, जो कि मैं बताता हूँ, और सही टाइम पे करिए। हालांकि आप मुझे कॉल करके मुझसे जानकारी ले सकते हैं कि कब से कब तक का अच्छा समय रहता है, मैं ज़रूर बता दूंगा। अगर यहाँ पर नौकरी पेशा लोगों की बात की जाए कैरियर की, तो कैरियर में बदलाव की स्थिति नजर आ रही है, यानी ट्रांसफ़र जैसी स्थिति हो रही है या उच्च पद की प्राप्ति हो सकती है। अगर बात की जाए आपके लव लाइफ की, तो लव लाइफ में यहाँ पर थोड़ी सी विवाद की स्थिति बन सकती है, भरोसा उठ सकता है साथी से। तो ऐसे में यहाँ पर अपनी मीठी वाणी का प्रयोग करें और अपने जीवन साथी को नाराज़ ना होने दें, क्योंकि उनसे आपको लाभ भी होता है। वैवाहिक जीवन की बात करें तो देखिए, वैवाहिक जीवन में भी थोड़ी सी परेशानी है। यहाँ पर पारिवारिक माहौल आपका थोड़ा सा यहाँ पर परेशान कर सकता है, मानसिक टेंशन बन सकता है इसी वजह से। क्योंकि देखिए, यहाँ पर आपको भी अपने वाणी पे संयम बरतना है। वैसे शाम होते होते स्थितियां बेहतर हो जाएंगी। घर परिवार की बात करें तो यहाँ पर घर परिवार में कोई शुभ मांगलिक कार्यक्रम को लेकर चर्चाएं हो सकती है कन्या राशि वालों, या तो फिर कोई कथा वगैरह या पूजा पाठ से संबंधित काम हो सकता है आपके घर में। अगर हम बात करें आपके स्वास्थ्य की, तो स्वास्थ्य आपका थोड़ा सा ख़राब हो सकता है, लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि आपको इस समय वाहन से संबंधित बहुत विशेष ध्यान देना है। वाहन चलाते समय रोड पर जाएं तो विशेष ध्यान दें, या आप किसी के द्वारा चला रहे हैं, कोई ड्राइवर आपके चला रहे हैं तो उनसे सावधानी बरतने के लिए कहिए, नहीं तो दिक्कतें आ सकती है। चूँकि मैंने पहले कहा कि आज ये होकर रहेगा, तो इसलिए आज इन घटनाओं से सावधान रहें। स्टूडेंट की बात करें तो आपका एक एक मेहनत आपको रंग लाएगा आगे चल के। फोकट में अगर इधर उधर आप फालतू घूमेंगे तो आपको ही नुकसान होगा, इसलिए पूरा ध्यान अपनी पढ़ाई पे ध्यान देना है, फोकस करना है, हंड्रेड परसेंट आपको लाभ मिलेगा। जो लोग प्रतियोगिता परीक्षा के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, कन्या राशि वालों, आपके लिए बहुत अच्छी खुशखबरी, बेहतरीन पल रहने वाला है। तो यहाँ पर आपके लिए बेहतर है, कुछ चीज़ें आपके लिए जो अच्छी नहीं है उससे आप कर सकते हैं। धन के मामले में धन आ रहा है। बिजनेसमैन की बात करें तो बेहतरीन है, कोई खास दिक्कत नहीं है। साझेदारी में कर रहे हैं तो बस तालमेल बनाना बेहद अच्छा है। तो कन्या राशि वालों, आज आपका शुभ रंग रहेगा यहाँ पर हरा और आपका भाग्य साथ निभा रहा है 86 परसेंट। तो दोस्तों, जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर करिए, नए तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और इसे शेयर करिए। जय शनिदेव।